लाल बहादुर शास्त्री का जन्म एक श्रीवास्तव कायस्थ परिवार में 2 अक्टूबर 1904 में मुगल सराय में हुआ था। इनके पिता का नाम शारदा प्रसाद श्रीवास्तव और माता का नाम राम दुलारी देवी था। ये वही शास्त्री जी है जिन्होंने अपने प्रधानमंत्री रहते समय लाहौर पे ऐसा कब्जा जमाया था कि पूरे विश्व ने जोर लगा लिया, लेकिन लाहौर देने से इनकार कर दिया था। आखिरकार उनकी एक बड़ी साजिश के तहत हत्या कर दी गई, जिसका आज तक पता नहीं लगाया जा सका है। सन 1965 में भारत पाक युद्ध के दौरान लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। शास्त्री जी पर जनता का इतना दृढ़ विश्वास था कि लोग उनके एक आवाहन पर सप्ताह में एक दिन व्रत रखने लगे थे ताकि देश में अनाज की कमी ना हो। उस समय ऐसी स्थिति अकाल पड़ने था। लाल बहादुर शास्त्री जी, जिनके प्रयासों से देश में श्वेत क्रांति आई और देश में डेयरी प्रोडक्ट का उत्पादन होने लगा, इन्होंने अमूल मिल्क कोऑपरेटिव आनंद गुजरात के साथ नेशनल डेवलपमेंट बोर्ड का गठन किया और इसलिए आज के समय में हम दूध से बने सामानों को विदेश में बेचते हैं। यह हवेली उत्तर प्रदेश स्थित रामपुर कलां कायस्थ तालुकदारी बिस्वान एस्टेट की है, जो लखनऊ से लगभग 70 किलोमीटर की दूरी पर है। श्रीवास्तव ठाकुर विशेश्वर बख्श सिंह यहाँ के वर्तमान जमींदार के वारिस हैं। इस हवेली का निर्माण ठाकुर शंकर बख्श सिंह द्वारा एक हजार आठ सौ चौरासी में किया गया था। इसी रामपुर कला एस्टेट से यूपी के पूर्व कैबिनेट मंत्री और दिवंगत प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी के नाती श्री सिद्धार्थ नाथ सिंह जी संबंधित हैं। रामपुर कलां तालुकदारी 1185 से 1880 तक बिस्वान एस्टेट कहलाती थी।